News World India देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ कावेंद्र चौहान। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे। विधानसभा चुनाव में राम मंदिर निर्माण की लहर बहा रही भाजपा के राष्ट्रवाद को धार देने के लिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अयोध्या से विधानसभा चुनाव लड़ने जा रहे हैं। भाजपा के साथ मुख्यमंत्री के करीबी लोगों ने अयोध्या में योगी की चुनावी जमीन तैयार करना शुरू कर दिया है। उधर बुधवार को भाजपा की कोर कमेटी की बैठक में भी योगी आदित्यनाथ को अयोध्या से चुनाव लड़ाने पर सैद्धांतिक सहमति बन गई है। वहीं शीर्ष नेतृत्व ने भी योगी आदित्यनाथ को अयोध्या से लड़ाने की मंजूरी दी है। आपको बता दें कि विधानसभा चुनाव में भाजपा 80 बनाम 20 के नारे के साथ अयोध्या में राम मंदिर निर्माण, काशी विश्वनाथ कॉरिडोर निर्माण और भविष्य में मथुरा में कृष्ण जन्मभूमि पर मंदिर निर्माण को मुद्दा बना रही है। वहीं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी सत्ता संभालते ही अयोध्या को अपनी सर्वोच्च प्राथमिकता में रखा। योगी आदित्यनाथ ने दीपावली पर हर वर्ष अयोध्या में दीपोत्सव के आयोजन के साथ अयोध्या में घाटों, मंदिरों के साथ समूचे अयोध्या के विकास पर जोर दिया है। तो ये एक बड़ी खबर जो कि uttar pradesh से आ रही है। अभी आपको बता दें कि चुनाव में अयोध्या और राष्ट्रवाद के नाम पर ध्रुवीकरण के लिए भाजपा ने योगी को अयोध्या से चुनाव लड़ाने की तैयारी कर ली है, ऐसा राजनीतिक पंडितों का कहना है। पार्टी के रणनीतिकारों का मानना है कि सीएम योगी आदित्यनाथ के अयोध्या से चुनाव लड़ने से न केवल देश में अच्छा संदेश जाएगा, बल्कि अवध और पूर्वांचल की सीटों पर भी भाजपा को बढ़त मिलेगी। भाजपा का मास्टर स्ट्रोक, सीएम योगी अयोध्या से चुनाव लड़ने जा रहे हैं। तो आपको लगातार जानकारी दे रहे हैं कि मुख्यमंत्री सीएम योगी आदित्यनाथ अब अयोध्या से चुनाव लड़ने जा रहे हैं। जी हां, ये लगातार जानकारी आ रही है कि सीएम योगी आदित्यनाथ अयोध्या से चुनाव लड़ सकते हैं। जहां एक तरफ बीजेपी लगातार राम मंदिर के मुद्दे को भुनाने की लगातार कोशिशों में लगी हुई थी, वहीं दूसरी तरफ योगी आदित्यनाथ हर वर्ष दीपावली के मौके पर दीपोत्सव कर रहे थे। तो अब ऐसे में अब अयोध्या से ही मुख्यमंत्री सीएम योगी आदित्यनाथ ताल ठोक रहे हैं और चुनावी अखाड़े में खड़े हैं। लड़ाई दिलचस्प होगी। तो इस बार अयोध्या से सीएम योगी आदित्यनाथ चुनावी मैदान में कदम रख रहे हैं। आपको बता दें कि इससे पहले 2017 से पहले वो गोरखपुर के सांसद थे, लेकिन 2017 के बाद मुख्यमंत्री बने और फिर एमएलसी हैं। तो 2017 से एमएलसी हैं सीएम योगी आदित्यनाथ। और आपको बता दें कि अयोध्या से अब वो चुनाव लड़ने जा रहे हैं। तो योगी ने दीपावली पर हर वर्ष अयोध्या में दीपोत्सव के आयोजन के साथ अयोध्या के घाटों, मंदिरों के साथ समूचे अयोध्या के विकास पर जोर दिया है। तो अब ऐसे में जब अयोध्या में दीपोत्सव के वक्त योगी आदित्यनाथ सबसे आगे नजर आते थे और पूरी अयोध्या सजी हुई नजर आती थी, तो ऐसे में अब क्या अयोध्या में एक बार फिर इस बार बीजेपी को बम्पर बढ़त मिलने जा रही है, क्योंकि खुद सीएम योगी आदित्यनाथ इस जगह से ताल ठोकने वाले हैं।
वहीं कोरोना की तीसरी लहर को लेकर पूरे प्रदेश में हाई अलर्ट जारी है। तो इसी को लेकर प्रदेश सरकार के अपर मुख्य सचिव नवनीत सहगल बरेली पहुँच गए और इस दौरान उन्होंने कोविड 19 सेंटर का बारीकी से पड़ताल की और इसी दौरान अधिकारियों को दिशा निर्देश भी दिए हैं। हालाँकि बरेली में कोरोना वायरस ने रफ्तार पकड़ ली है, इसको लेकर अधिकारियों में भी हड़कंप देखने को मिल रहा है। तो बरेली से तस्वीर आपको दिखा रहे हैं जहाँ पर कोविड सेंटर पर निरीक्षण करने पहुँचे अपर मुख्य सचिव नवनीत सहगल। नवनीत सहगल ने निरीक्षण किया है बरेली के कोविड सेंटर का, साथ ही साथ अधिकारियों से हालात के बारे में चर्चा की, साथ ही साथ सेंटर कोविड सेंटर इसको लेकर भी उन्होंने चर्चा की और साथ ही साथ सुझाव भी दिए हैं और मांगे भी हैं।
कोरोना की जो तीसरी लहर है उससे बचाव की व्यवस्थाएँ समुचित करने, वैक्सीनेशन को जो टीकाकरण है उसकी गति बढ़ाने और पूरी जो व्यवस्थाएँ हैं कोरोना के प्रबंधन के लिए उसको देखने के लिए हम लोग हैं। माननीय मुख्यमंत्री जी ने सभी नोडल अधिकारियों को मुख्य सचिव ने निर्देशित किया हुआ है, सब लोग जा रहे हैं ये सुनिश्चित कराने के लिए कि जो कोविड की जो तीसरी लहर है उससे बचाव की सभी व्यवस्थाएँ समुचित रहें। वर्तमान में जैसे बरेली में 835 मामले हैं, अस्पताल में केवल 11 लोग हैं, तो ये उतना गम, गंभीर नहीं है व्यक्तियों पर, पर्टिकुलरली जिन्होंने दोनों टीका लगाया हो। तो पहले तो हमारी सबसे सारे नागरिकों से अनुरोध है कि सभी टीकाकरण पूरा करा लें, जिनको एक लगा है वो दूसरा भी लगवा लें, और दूसरा एहतियात रखें। ये इसका संक्रमण तेज है, फैल तेजी फैलता तेज़ी से है, तो संक्रमण तेज है, इसलिए सब लोग सावधानी बरतें, हाथ धोते रहें और सोशल डिस्टेंस पालन करें, मास्क का निरंतर उपयोग करते रहें।
जालौन में विधानसभा चुनाव निकट होने के चलते पोलिंग बूथों पर व्याप्त खामियों को दूर करा लेने के दृष्टिगत बुधवार को जिलाधिकारी प्रियंका निरंजन व एसपी रवि कुमार ने नगर में स्थित संवेदनशील पोलिंग बूथों का निरीक्षण किया है और जहां-जहां कमियाँ दिखाई दी उन्हें तत्काल दूर करने के निर्देश स्थानीय अधीनस्थों को दिए हैं। तो तस्वीरें जालौन से हैं जहाँ पर कोच नगर के बूथों का अधिकारियों ने निरीक्षण किया है। साथ ही साथ जो जो खामियाँ नजर आई हैं डीएम और एसपी को, उन्होंने जल्द से जल्द इन खामियों को दूर करने के आदेश दिए हैं। आपको बता दें कि विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है, तो ऐसे में बूथों की बूथों का निरीक्षण करने पहुँचे डीएम एसपी, साथ ही साथ उन्होंने बूथों में जो जो कमियाँ और खामियाँ नजर आई उसको लेकर अधिकारियों को दिशा निर्देश दिए हैं। तो कोच नगर के बूथों का आज डीएम और एसपी जालौन ने निरीक्षण किया है, साथ ही साथ खामियों को भी देखा और खामियों को देखने के बाद उन्होंने अधिकारियों को, संबंधित अधिकारियों को दिशा निर्देश जारी किए हैं।
देखिए, आज कोंच तहसील में पाँच से अधिक वाले जो बूथ हैं, मतदान केंद्र हैं, उनको हमने देखा है। मैंने और एसपी तो निरीक्षण किया है कि क्या यहाँ पर शांतिपूर्ण, निष्पक्ष और कोविड प्रोटोकॉल का पालन करते हुए मतदान हो पाएगा या नहीं। यदि किसी प्रकार की समस्या है तो उसका समाधान कराया जाए। तो ये सभी बूथ हमने देखे हैं और अभी तक सभी व्यवस्था ठीक है, जो कमियां होंगी उन्हें दूर कराया जाएगा।
किस किस जगह आप गई कहाँ कहाँ बूथ बने हैं?
अभी हमने जो है वो ये सेठ वृंदावन कॉलेज है आपका, एक एसपी एसआरपी इंटर कॉलेज है और इसी तरह से हमने पांच विद्यालय, एक तहसील और एक अमरचंद, इस तरह से पांच विद्यालय हम निरीक्षण किया है और उनमें जो भी हमें समस्याएं दिखेंगी उनका समाधान कराया जाएगा।
uttar pradesh में चुनावी बिगुल बज चुका है। सात चरण में uttar pradesh में चुनाव होने हैं। तमाम पार्टियां अपनी चुनावी तैयारी में जुटी हैं, लेकिन चुनाव कोई ना कोई पार्टी जीतेगी। जिस तरह से कोरोना भी अपने पैर पसार चुका है, ऐसे में प्रत्याशी और जनता के बीच खड़ी चुनौती बन चुकी है। कैसे कोरोना से जंग जीतकर अपने प्रत्याशी को विधायक चुनेंगी, क्या होगा विधानसभा चुनाव में, किसका होगा यूपी, अखिलेश, माया या योगी, यह जानने के लिए हमारी News World India की टीम पहुंची है आज सरधना विधानसभा में और खास बातचीत की है हमारे संवाददाता रेहान आलम ने बसपा के सरधना प्रत्याशी संजीव धामा से। देखें ये रिपोर्ट।
uttar pradesh में चुनावी बिगुल बज चुका है। तमाम राजनीतिक पार्टियां चुनाव के मैदान में उतरी हुई हैं और प्रचार कर रहे हैं। हालांकि चुनाव आयोग ने पहले ही जो जनसंपर्क रैलियां और बड़े-बड़े आयोजन पर रोक लगा दिया। इस तरीके से जो प्रत्याशी हैं उनका जनता तक किस तरह से अपनी बात पहुंचा रहे हैं, ये भी बहुत बड़ा सवाल है। उधर बात करें कोरोना की, जो कोरोना ने भी अपनी महामारी, कोरोना की महामारी से भी जनता परेशान है। आखिर जनता कोरोना के बाद किसे अपना प्रत्याशी चुनेगी, इसी पर ज़्यादा बातचीत करने के लिए हमारे साथ में मौजूद है इस वक्त सरधना विधानसभा से संजीव धामा, जो बसपा के प्रत्याशी हैं। आपको बता दूं कि सरधना विधानसभा में अभी किसी भी पार्टी का टिकट फाइनल नहीं हुई। हालांकि संजीव धामा पहले ही बसपा के प्रत्याशी घोषित हो गए हैं। आइए जानते हैं उनसे कि इस बार वे जनता के बीच में जा रहे हैं, किन मुद्दों को लेकर जनता के बीच जा रहे हैं। जी, बहुत बहुत स्वागत है News World India में। सर,
धन्यवाद।
जो इस बार बसपा का एजेंडा है, किन एजेंडा पर आप जनता के बीच में जा रहे हैं?
बसपा का एजेंडा तो हमेशा विकास का एजेंडा रहा है।
हम्म,
बसपा का एजेंडा किसी इन दोनों पार्टियों की तरह कभी हिंदू मुस्लिम पे तो रहा नहीं।
जी।
इन लोगों के पास तो कोई और मुद्दा है ही नहीं।
हम्म।
बहन जी जितनी बार भी मुख्यमंत्री बनी है, विकास की गंगा बही है, आपके सामने है। किसानों के लिए हुआ हो, रोजगार के अवसर हों, हर चीज़ में बहन जी अव्वल आई हैं।
नहीं, जिस तरीके से पिछले पाँच साल से हम देखें कि बसपा जो विपक्ष के भी, भी होंगे में नहीं है, कोई धरना प्रदर्शन या किसी भी तरह की कोई आवाज़ नहीं है, लेकिन एकदम चुनाव आ गया और चुनाव में फिर किस तरीके से आप कठिनाइयों का भी सामना करना पड़ रहा होगा?
नहीं, कोई कठिनाई का सामना नहीं।
हम्म।
हमारी पार्टी कैडर बेस पार्टी है, आप हर गांव में जाइए और हमारा निरंतर कार्य पार्टी का चलता रहता है। हमारे पास बूथ स्तर तक हमारी बूथ कमेटी, सेक्टर कमेटी, हर चीज़ अप टू डेट है। यहाँ हम लोग मीडिया के माध्यम से चुनाव नहीं लड़ते। हम, आप बताएं, जिला पंचायत में, इस मेरठ जिले में आ, किस पार्टी के सबसे ज़्यादा जिला पंचायत सदस्य जीते थे? मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, जीते थे बसपा के? तो फिर बसपा कमज़ोर कहाँ है? बीएसपी कैंडिडेट जीते, बीएसपी कमज़ोर है। लोगों का आ, मतलब भूल में इस तरह की बातें कर जाते हैं, भूल में क्या, वो दिखाना नहीं चाहते, मगर वो दिखाएं या ना दिखाएं, बीएसपी पहले से ही दिखावे की राजनीति करती भी नहीं है।
जिस तरीके से कोरोना भी एक तरफ से है और दूसरी तरफ जो चुनाव आयोग ने रोक लगा दी है कि भी कोई भी बड़ी रैली नहीं होगी, कोई रोड शो नहीं होगा, तो इस तरीके किस तरीके से आप जनता के बीच में जा रहे हैं, कैसे अपनी बात पहुंचा रहे हैं? बहुत कठिनाइयों का सामना भी करना पड़ रहा होगा।
देखिए, आज की तारीख में चुनाव आयोग कर रहा है, ये तो आपको भी पता किस लिए कर रहा है। इन रैलियों पे जो रोक लगाई गई अचानक, अभी दो दिन पहले तक माननीय प्रधानमंत्री जी की रैली सरकारी खर्चे पे जब हो रही थी तब कोरोना नहीं था। अब माननीय बहन जी के जन्मदिन के लिए आपने पंद्रह तारीख तक रोक लगा दी। अरे जनता सब समझती है, इसका मुंह तोड़ जवाब देंगे, करारा जवाब देंगे। और रही बात कोरोना की, कोरोना सबके लिए, हमारे लिए भी, हम भी कह रहे हैं कि हाँ कोरोना से बच के रहना, बच के भी रह रहे हैं। जो गाइडलाइन होगी चुनाव आयोग की, हम भी उसके हिसाब से काम करेंगे। वो आ, मेरा सब आप लोगों से भी यही कहना है कि अगर आप लोग आ, तीनों चारों पार्टियां जो भी चुनाव लड़ रही हैं उनके सब प्रत्याशी को देखें कौन कौन नियम तोड़ रहे हैं। जो नियम बनाए वो सबसे ज़्यादा सत्ता पक्ष ही तोड़ेगा, आप देखते रहना।
अच्छा, इस बार वैसे घोषणाएं क्या है जो बसपा की जो मेन घोषणाएं हैं, किन मुद्दों पर बसपा इस बार चुनावी मैदान में?
देखिए, बसपा ने कभी कह के कोई काम करा नहीं, आपको मैं बता दूं, आप याद करो कोई घोषणा पत्र ऐसे पहले से कह के बहन जी ने सवा सौ रुपये गन्ना किसानों को दे दिए उस पाँच साल की सरकार में। क्या कोई सरकार ऐसी हुई जिसने कह, बहन जी ने कहा थोड़ी था, सिर्फ दिया, क्या बिना कहे दिया। रोजगार, भ्रष्टाचार मुक्त रोजगार, जितनी भर्तियां हुई नहीं दिया, उन्हें कहने की आवश्यकता नहीं है। बहन जी का काम ही, कौन सा उद्योगपति ये चाहता है कि बसपा की सरकार बन जाए, क्योंकि बहन जी गरीबों की सरकार है, गरीबों के बारे में सोचती हैं, चौबीस घंटे उनका इसी पे बीतता।
ये थे हमारे साथ में बसपा के प्रत्याशी, सरधना प्रत्याशी संजीव धामा। आए जानते हैं अगले अगली विधानसभा में कि क्या है प्रत्याशियों के का चुनावी संकल्प, किस तरीके से वह चुनाव लड़ रहे हैं, किन मुद्दों को लेकर जनता के बीच में जा रहे हैं। क्योंकि आपको बता दें कि चुनाव आयोग ने कोरोना की बढ़ती लहर को देखते हुए भी बड़ी बड़ी रैलियां, रोड शो सभी पर पाबंदी लगा दी है। ऐसे में अब जनता के सामने डबल चुनौती है कि किस तरीके से वह कोरोना पर भी जीतना है और अपने प्रत्याशी को भी जीत कर विधानसभा भेजना है। इसी पर ज़्यादा चर्चा करेंगे हम अगली विधानसभा में और जानेंगे लोगों की राय कि उनका मूड क्या है इस बार विधानसभा चुनाव में। Rehan Alam, news world India.
वहीं Uttarakhand में जैसे जैसे चुनाव नजदीक आ रहे हैं वैसे वैसे सभी राजनीतिक पार्टियां वे अपने अपने तरीकों से प्रचार प्रसार कर रही हैं। ऐसे में खानपुर विधानसभा के विकास पुरुष कहे जाने वाले कुंवर प्रणब प्रताप सिंह चैंपियन चुनाव की तैयारियों को लेकर उनसे खास बातचीत की है हमारे हरिद्वार ब्यूरो चीफ मोहम्मद अजीम ने। क्या कुछ कहा प्रणब सिंह चैंपियन ने, इसको सुनिए।
Uttarakhand में चुनाव का बिगुल बज चुका है। दो बाई दो हज़ार बाईस विधानसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियां जोर शोर से प्रचार में लगी हुई है। हालांकि 15 जनवरी तक चुनाव प्रचार पर अभी रोक लगाई गई है। खानपुर विधानसभा के विकास पुरुष कहे जाने वाले कुंवर प्रणव सिंह चैंपियन चार बार के विधायक हैं, दो बार लक्सर से विधायक हुए, दो बार खानपुर से विधायक हुए हैं। पांचवी बार तैयारियों में हैं। किस तरह की तैयारियां हैं उनकी, इनसे बात करते हैं। विधायक जी, News World India में आपका स्वागत है।
धन्यवाद साहब।
चुनाव बिल्कुल बच चुका है, किस तरह की तैयारियां हैं?
देखिए, हम तो साहब सेवक हैं। जो विकास परक सेवक होता है, मुख्य सेवक, मैं तो वो हूँ। जनता के बीच में तीन सौ पैंसठ दिन पाँचों साल रहा हूँ। जो दिक्कत, जो मसाइल जनता की समस्याएं होती, सरकार से उनका निवारण कराता हूँ। और बहुत खुशी की बात है कि विकास परक मेरी विकास यात्रा रहती है। मैं विनाश परक नहीं रहता, ना राजनीति इस तरह करता हूँ कि मुकदमे कराऊँ, लोगों को फंसाऊँ, परेशान करूँ। मेरा काम है उनमें से अविश्वास हटा करके विश्वास पैदा करना। और बहुत बड़ा तोहफा ऊपर वाले के फजल से, ईश्वर कृपा से हमने इस बार दिया है, सिडकुल का तोहफा। जो हमारे बेरोज़गार नौजवान प्यारे युवक हैं, उनसे मैंने वायदा किया था पिछले चुनाव लड़ने से पहले, और वो मैंने चुनाव से पहले पूरा कर दिया। इसमें ईश्वर की बहुत बड़ी मैं अपने ऊपर कृपा मानता हूँ।
विधायक जी, हम आह भी करते हैं तो हो जाते हैं बदनाम, लोग कत्ल भी करते हैं तो चर्चा नहीं होता, इस तरह की कहावत है। आप आह भी करते हैं तो कंट्रोवर्सी में फंस जाते हैं, क्या वजह है इसकी?
मैं नहीं मानता इस बात को, कोई कंट्रोवर्सी नहीं है। विकास पुरुष आपने कह दिया था पहले ही, विकास पुरुष मुख्य सेवक हूँ और सेवा करता हूँ जनता की अपनी तहे दिल से।
लोग आप पर जरा ये उमेश कुमार जो इन्हें पत्रकार, हम पत्रकार नहीं कहेंगे, हम नेता कहेंगे, क्योंकि पत्रकार का नाम लेके उन्होंने इस लड़ाई को शुरू किया है, उनके बारे में क्या कहना है?
देखिए, हमारे मेहमान हैं बेचारे, मेहमान नवाजी उनकी करेंगे। मेहमान आता है, मिठाई दूध जो जिसके यहाँ देता है, और मेहमान चला जाता है, वही उनका रुखसार भी है। जिस वो आए हैं उसी लिहाज से वो चले जाएंगे।
लेकिन वो तो आपके दाब की कला, आपके जो मुख्य गांव हैं वहाँ जाके आपको चैलेंज कर रहे हैं, क्या क्यों चैलेंज कर रहे हो?
कोई बात नहीं, वो उनकी अपनी सोच है, हमें उनसे कोई किसी किस्म का भी कोई रोष रकवा नहीं है। वो मेहमान हैं, मेहमान बन के आए हैं, घूमें और फिर चले जाएंगे।
टिकट की क्या है इस बार, कहाँ से खानपुर से चैंपियन साहब चुनाव लड़ेंगे या रानी जी लड़ेंगे यहाँ से?
देखिए, पार्टी मुनासिब समझेगी, हम पार्टी के कार्यकर्ता हैं, उसका हम आंख मूंद के पालन करेंगे। जो पार्टी हमें निर्देश देगी उसका पालन होगा।
आखिरी सवाल चैंपियन साहब, उमेश कुमार जी के पीछे बीजेपी के कुछ बड़े नेता लगे हुए हैं, उनको खानपुर से चुनाव लड़ाने के उसमें खासकर हरक सिंह रावत कहें या अनिल बन, अनिल बलूनी जी कहें, उनके खासम खास माने जाते हैं। क्या वो चुनाव यहाँ से टिकट लेने में कामयाब होंगे?
मैंने फिर कहा ना, ये सवाल ही बेमायने का, उनको हम मेहमान मानते हैं।
हरक सिंह रावत जी के बारे में क्या कहना है? किस तरह के नेता हैं?
अच्छे आदमी हैं, बढ़िया हैं, बड़े नेता हैं, हमारे भाई हैं। हरक सिंह रावत जी हमारे भाई हैं।
आपकी पार्टी के नेता जो हैं, यशपाल आर्य जी हों या उनका लड़का हो, वो बीजेपी छोड़ के कांग्रेस में आ चुके हैं। कयास लगाया जा रहा है कि जितने भी विधायक नेता पहले 2016 में कांग्रेस छोड़ के गए हैं, उनमें से ज़्यादातर की वापसी हो रही है। इस पर क्या कहना है?
देखिए, उनकी वो जाने, हम अपनी मानते हैं। हम जहाँ हैं वहाँ तटस्थ हैं, अपनी कह सकते हैं, दूसरे के बारे में कोई टिप्पणी नहीं।
धन्यवाद। तो ये थे हमारे साथ कुंवर परमेंद्र सिंह चैंपियन, जिनका साफ तौर से कहना है कि जब उमेश कुमार जी के बारे में उनसे सवाल किया जाए, वो कहने लगे वो मेहमान हैं, मेहमान नवाजी करके वो यहाँ से चले जाएंगे। जब इनसे बात की गई कि जो 2016 में कांग्रेस के नेता बीजेपी में गए थे, क्या उनमें उनके आने के कयास लगाए जा रहे हैं, क्या आप भी उसमें शामिल हैं? तो इनका साफ तौर से कहना है कि मैं जहां हूं वहीं हूं, मैं कहीं नहीं जा रहा हूं। अपने सहयोगी विनोद चौधरी के साथ मैं Mohammad Azeem, News World India, Haridwar, Khan.
तो फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप बने रहिएगा News World India के साथ। धन्यवाद।